अगर मेरे दस क्वेश्चन गलत ना होते तो मैं इस एग्जाम को आराम से क्वालिफाई कर जाता, या अगर मैं पांच क्वेश्चंस में तुक्के ना मारता तो मैं इस एग्जाम के मेंस में बैठा होता अभी। ये सवाल अक्सर बच्चों के दिमाग में आते हैं जब भी किसी एग्जाम का रिजल्ट आता है। तो एक्यूरेसी किसी भी एग्जाम को क्वालिफाई करने के लिए, उस एग्जाम में अच्छा स्कोर करने के लिए बहुत मायने रखती है। आज के इस सेशन में हम चर्चा करेंगे कि RBI Assistant Exam के अंदर क्या कोई negative marking होती है, क्या पैटर्न होता है, और negative marking होती भी है तो कितने क्वेश्चंस के ऊपर कितनी पेनल्टी लगती है। तो अभी तक अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लें। फ्री कंटेंट, इस लेक्चर की पीडीएफ और भी बहुत सारी RBI Assistant के रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन के लिए हमारे टेलीग्राम चैनल से जरूर जुड़िएगा, जिसका लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो सबसे पहले ये समझना जरूरी है कि RBI Assistant Exam में फाइनल सिलेक्शन के लिए जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो क्या होता है। तो यहाँ पे आपके तीन एग्जाम होते हैं, ठीक है। जो एग्जाम वन है ये आपका प्रिलिमिनरी फेज होता है, फिर उसके बाद मेंस एग्जाम होता है और फिर आपका एक लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट होता है, और तीनों के बाद आपकी फाइनल सिलेक्शन जो है वो आपको मिलती है। तो जो प्रिलिमिनरी एग्जाम है इसका क्या पैटर्न होता है, तो यहाँ पे मैं बता देता हूँ आपको। सबसे पहले इंग्लिश लैंग्वेज से थर्टी क्वेश्चन होते हैं जो कि थर्टी मार्क्स के हैं, क्वांट के थर्टी फाइव क्वेश्चन जो कि थर्टी फाइव मार्क्स के हैं, और Reasoning एबिलिटी के भी थर्टी फाइव, थर्टी फाइव मार्क्स के हैं। तो टोटल हंड्रेड क्वेश्चन है जो कि हंड्रेड मार्क्स के हैं, और ईच सेक्शन को ट्वेंटी मिनट अलॉट किए जाते हैं और जो टोटल टाइम रहता है वो सिक्सटी मिनट रहता है। तो अब इस प्रिलिमिनरी एग्जाम की जो कट ऑफ है वो बहुत अच्छी जाती है, नाइन्टी प्लस स्कोर हो जाता है। तो कुछ सारे बच्चों को लगता है कि अगर मैंने नाइन्टी प्लस अटेम्प्ट नहीं किया तो क्या मैं एग्जाम क्वालिफाई कर पाऊंगा। तो ये एग्जाम के नेचर पे डिपेंड करता है। हो सकता है कि एग्जाम ईजी हो तो आपको एग्जाम में अच्छे क्वेश्चन अटेम्प्ट करने पड़ेंगे, हो सकता है कि एग्जाम थोड़ा मुश्किल हो लेकिन पिछले कट ऑफ से उसको कंपेयर कर लेना। एग्जाम इस बार टफ आया, पिछली बार इजी था तो पिछली बार कट ऑफ नाइन्टी प्लस थी और इस बार एग्जाम टफ है और मैं मुझे मेरे मन में तो यही है कि कट ऑफ तो नाइन्टी प्लस जाएगी, तो इसलिए मैं क्या करता हूँ ओवर अटेम्प्ट कर देता हूँ कि मैं ठीक टाइम पे सत्तर ही कर पाया तो मुझे लगा कट ऑफ तो नाइन्टी जाएगी, तो ट्वेंटी क्वेश्चन में मैंने तुक्के मार दिया कि होना तो वैसे भी नहीं है, तो ऐसे भी नहीं होगा या ऐसे भी नहीं होगा। तो ये जो थोड़ी आपकी धारणा है ये गलत है। ये गलत क्यों है? क्योंकि ये एग्जाम के नेचर पे डिपेंड करता है कि कट ऑफ कितनी जाएगी। अगर एग्जाम अच्छा है तो कट ऑफ भी निश्चित रूप से नीचे जाएगी, तो आपको कभी भी ऐसा नहीं करना क्योंकि यहाँ पे negative marking भी है। तो इस एग्जाम के बारे में, प्रिलिमिनरी के एग्जाम के बारे में बता देता हूँ। एग्जाम आपका ऑनलाइन मोड पे होता है, टोटल क्वेश्चन सौ होते हैं, टोटल मार्क्स भी सौ होते हैं, टोटल टाइम सिक्सटी मिनट मिलता है और देयर इज नेगेटिव मार्क्स, तो वन बाय फोर्थ जो है नेगेटिव मार्क्स रहते हैं। तो कभी भी तुक्के मत मारिए, ओवर अटेम्प्ट मत करिए। जो चीज़ आपको आती है एक्यूरेसी बहुत मायने रखती है। एग्जाम टफ है कोई बात नहीं, कट ऑफ भी नीचे आ जाएगी, लेकिन अगर इजी है तो आपको अपनी तैयारी और बेहतर बनानी पड़ेगी, ठीक है ना। तो अगर इजी है और आप नहीं कर पाते तो फिर उसमें आपकी मेहनत में कहीं कमी रही है, तो ऐसे तुक्के मारने से नहीं होने वाला। तो ये ध्यान रखिएगा, प्रिलिमिनरी एग्जाम के अंदर भी आपकी नेगेटिव मार्क्स मार्किंग रहती है, चार क्वेश्चन के ऊपर एक क्वेश्चन की पेनल्टी लग जाएगी, यानी पॉइंट टू फाइव आपका negative marking होता है, ठीक है। नेक्स्ट, अब इसके बाद बात करें मेंस एग्जाम की, तो मेंस एग्जाम में आपसे पांच जो सेक्शन है पूछे जाते हैं। इंग्लिश लैंग्वेज के फोर्टी क्वेश्चन होते हैं जो कि फोर्टी मार्क्स के होते हैं, क्वांट के फोर्टी क्वेश्चन फोर्टी मार्क्स के होते हैं, reasoning forty forty, computer knowledge forty और यहाँ भी फोर्टी, जनरल अवेयरनेस फोर्टी और यहाँ भी फोर्टी मार्क्स होते हैं। तो टोटल टू हंड्रेड क्वेश्चन है और टू हंड्रेड मार्क्स के होते हैं। और थर्टी मिनट आपको क्वांट, Reasoning और इंग्लिश में मिलती है इंडिविजुअली थर्टी थर्टी मिनट, कंप्यूटर में आपको ट्वेंटी मिनट मिलती है सोल्व करने के लिए और जीए में आपको ट्वेंटी फाइव मिनट मिलती है। तो टोटल यहाँ पे वन थर्टी फाइव मिनट रहते हैं, ठीक है। तो यहाँ भी सेम हालत होती है। और जो बच्चा थोड़ा ओवर अटेम्प्ट करता है या तुक्के मारता है तो उसकी भी एक सीमा होती है। आप क्वांट में या Reasoning में इस तरीके से तुक्का नहीं मार सकते कि चार में से कोई भी एक सही हो जाएगा, ठीक है। आपको वहाँ एलिमिनेशन मेथड यूज कर सकते हैं, जैसे जीए में कि मुझे पता है कि मुझे डाउट हो रहा है दो में, तो वहाँ आप थोड़ा बहुत खेल सकते हैं। अदरवाइज प्योरली आपको कुछ भी नहीं पता और आप वहाँ पे एबीसीडी में से कुछ भी उठा के टिक कर देंगे तो वो आपके लिए सही नहीं होगा। तो यहाँ भी मैं अगर बात करूँ तो आपका जो negative marking है वो भी वन बाय फोर्थ रहती है। तो प्री और मेंस दोनों के अंदर आपकी negative marking है जो कि वन बाय फोर्थ है। मैं ये इसलिए बता रहा हूं, बहुत सारे बच्चों की ठीक ठाक तैयारी होती है, अच्छी होती है, लेकिन वो ओवर अटेम्प्ट के चक्कर में कई बार फंस जाते हैं, ठीक है। कुछ दो मार्क्स से रह गए, कुछ तीन मार्क्स से रह गए, एक मार्क्स से रह गया। उसका कारण क्या है? क्योंकि उन्होंने थोड़े दस क्वेश्चन पंद्रह क्वेश्चन ज़्यादा अटेम्प्ट कर दिए। तो हमेशा ये ध्यान रखिए, जब भी आप प्री एग्जाम दें या मेंस दें RBI Assistant के अंदर आपको एक्यूरेसी का जरूर ध्यान रखना है, ठीक है। घर पे मेहनत करिए, अभी आपके पास टाइम है, आप बहुत मेहनत करिए, जो चीज़ें आप कर सकते हैं, आपको तुक्कों के भरोसे क्यों जाना, और कैसे किस तरीके से थोड़ा बहुत किया जा सकता है इस तरीके से, वो हम बाद में चर्चा कर लेंगे किसी भी दिन कि कैसे हम ऑप्शन एलिमिनेट करके चांसेस किसके ज़्यादा है, अगर थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होता है, बट प्योरली आपको नहीं जाना, ठीक है। तो यही दोनों चीज़ें आपके साथ डिस्कस करनी थी कि क्या यहाँ पे negative marking है, तो आपका प्रिलिमिनरी एग्जाम हो चाहे मेंस एग्जाम हो, दोनों में आपकी negative marking रहती है वन बाय फोर्थ पॉइंट टू फाइव। और ये बात ध्यान रखिए, आप ये मत सोचिए कि लास्ट ईयर की कट ऑफ से कंपेयर कर लेता हूं तो अगर वो 90 प्लस थी तो इस बार भी 90 प्लस जाएगी और इसलिए मैंने तो 80 अटेम्प्ट किया है तो मुझे ज़्यादा अटेम्प्ट करने चाहिए, ये धारणा मत रखिए, आपको ज़्यादा अटेम्प्ट नहीं करना, एक्यूरेसी पे आपको रहना है, ठीक है। चलिए, तो फिर नेक्स्ट वीडियो आप किस उस पे देखना चाहते हैं, टॉपिक पे देखना चाहते हैं, ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।